Hello friends, welcome to my YouTube channel. Chapter 1 से example 16 करेंगे। सिंप्लीफाई द फॉलोइंग एक्सप्रेशंस। कुछ एक्सप्रेशंस दे रखी हैं आपको, इन्हें सिंप्लीफाई करना है। फर्स्ट पार्ट से शुरू करते हैं। 5 प्लस रूट सेवन इन ब्रैकेट और in bracket 2 plus root five, ये दो बाइनोमियल लिखे हुए हैं और ये आपस में साथ साथ है। इट मीन्स इनका करना है हमको प्रोडक्ट, तो इनका प्रोडक्ट कर देते हैं। इसी तरह के क्वेश्चंस आप क्लास 8 में भी कर चुके हैं। ये दो बाइनोमियल्स हैं और इनके अंदर ये फर्स्ट टर्म, ये सेकंड टर्म, ये फर्स्ट टर्म, ये सेकंड टर्म, इनके अंदर कोई फॉर्मूला तो लगेगा नहीं क्योंकि जो टर्म्स हैं इनकी वो आपस में मैच नहीं हो रही है। यहाँ फर्स्ट टर्म 5 है, यहाँ पे 2 है, यहाँ सेकंड टर्म रूट सेवन है, यहाँ पे रूट फाइव है। तो हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है। हम पहला वाला जो बाइनोमियल है इसका पहला नंबर लेकर और इसके साथ में जो नेक्स्ट ये जो बाइनोमियल है ये पूरा का पूरा उतार देंगे इस तरह से, यानी 5 की मल्टीप्लाई 2 प्लस रूट फाइव से। और अब ये जो दूसरा वाला है फर्स्ट बाइनोमियल का जो सेकंड टर्म है ये रूट सेवन, इसके साथ में इसकी सेकंड वाले बाइनोमियल की प्रोडक्ट। तो जब कोई फॉर्मूला नहीं लग रहा होता है एक्सप्रेशन के अंदर तो हम इस तरह से करते हैं, पहले वाले बाइनोमियल को ब्रेक करके और बारी बारी से उसकी दोनों टर्म्स के साथ में दूसरे वाले बाइनोमियल को प्रोडक्ट में लिख देते हैं। अब इनका प्रोडक्ट करते हैं। यहाँ 5 की इन दोनों से होगी मल्टीप्लाई बारी बारी, तो 5 टू ज़ार हो गया 10, आगे प्लस का प्लस, 5 की मल्टीप्लाई रूट फाइव से होगी तो ये 5 और रूट फाइव ही बन जाएगा। आगे प्लस रूट सेवन और 2, तो 2 की मल्टीप्लाई रूट सेवन से की तो ये 2 और रूट सेवन बन गया। फिर रूट सेवन की मल्टीप्लाई रूट फाइव से करेंगे तो सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, रूट में अगर दोनों नंबर्स हैं तो वो प्रोडक्ट हो जाता है और पूरे के ऊपर रूट लग जाता है। सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव हो गया क्योंकि दोनों रूट में हैं तो ये आंसर भी रूट में आएगा। अब ये आपके पास चार टर्म्स हैं, ये चारों के चारों टर्म्स आप देखोगे तो ये अनलाइक टर्म्स है। ये तो पूरा पूरा एक होल नंबर है। ये जो टर्म है ये है रूट फाइव की टर्म, ये वाली टर्म रूट सेवन की टर्म है और ये जो टर्म है ये रूट थर्टी फाइव की टर्म्स है। तो जो अनलाइक टर्म्स होती है ना उन्हें हम ऐड कर सकते हैं ना उन्हें हम सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। तो यही इसमें आपका आंसर है। अब आते हैं सेकंड पार्ट पे। सेकंड पार्ट के अंदर ये दो बाइनोमियल्स दे रखे हैं, इनका प्रोडक्ट करना है। इन दोनों की जो फर्स्ट टर्म है वो सेम है 5 5, और जो दूसरी टर्म है वो भी सेम है रूट फाइव और रूट फाइव। तो इसके अंदर आइडेंटिटी लग जाएगी a plus b और a माइनस बी बराबर होता है a का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर। A और b से मेरा मतलब है ये पहला a यहाँ पे फाइव ये, और b से मतलब है जो इनकी दूसरी टर्म है। अब a और a सेम सेम है, b और b ये भी सेम सेम है। तो जब इस तरह का सवाल होता है और उन दोनों के बीच में साइन अपोजिट हो, एक प्लस हो और एक माइनस हो, तो ये फॉर्मूला बनता है। तो सिंपली इसको हम इस फॉर्म में लिख देंगे। अब a का स्क्वायर करना है, इट मीन्स फाइव का स्क्वायर करना है, माइनस बी का स्क्वायर, it means root five का स्क्वायर। अब सिंप्लीफाई कर लेते हैं इसको। फाइव का स्क्वायर यानी five into five minus root five का स्क्वायर यानी root five into root five. Five five ज़ार हो गया है ट्वेंटी फाइव माइनस और root five into root five, five से फाइव मल्टीप्लाई करेंगे तो ये ट्वेंटी फाइव ही बन जाएगा और ट्वेंटी फाइव का जब हम रूट करेंगे तो ये फाइव ही होगा। ये इसे ऐसे भी समझ सकते हैं, जब कोई दो नंबर सेम हो और वो रूट में हो, मल्टीप्लाई हो, तो वो नंबर खुद ही बन जाता है, यानी रूट खत्म होके वो नंबर ही आ जाता है। तो root five into root five, five बन गया। ट्वेंटी फाइव में से फाइव माइनस कर रहे हैं तो यहाँ पे ट्वेंटी आ जाएगा। तो इस एक्सप्रेशन का आंसर है ट्वेंटी। अब आते हैं थर्ड पार्ट पे। थर्ड पार्ट के अंदर root three plus root seven और इसका सारे का ये होल स्क्वायर लगा हुआ है। तो अगर रूट थ्री ए है और रूट सेवन बी है तो ये बन गया है ए प्लस बी का होल स्क्वायर। अब इसका फॉर्मूला होता है हमारे पास, इसका फॉर्मूला होता है ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर प्लस टू ए बी। ये जो बी स्क्वायर है इसे हम एंड में भी लिख सकते हैं और टू ए बी को बीच में भी लिख सकते हैं, या सिंपली ऐसे भी लिख सकते हैं A square plus B square plus two A B. ये आइडेंटिटी हम इसमें लगाएंगे। तो ए है यहाँ पे पहला, पहला है रूट थ्री यानी रूट थ्री का स्क्वायर, और बी है यहाँ पे रूट सेवन, ये रूट सेवन का स्क्वायर प्लस का प्लस टू अपने पास से होता है फॉर्मूले में, और ये ए और बी का प्रोडक्ट इसके साथ में, तो ए की जगह लिखेंगे रूट थ्री और बी की जगह लिखेंगे रूट सेवन। ये तीनों नंबर्स जो हैं ये प्रोडक्ट में है। अब सिंप्लीफाई कर लेते हैं। रूट थ्री का स्क्वायर, अभी मैंने आपको बताया कि नंबर सेम हो, दोनों पे रूट लगा हो और बीच में मल्टीप्लाई हो, तो उसका जो स्क्वायर होता है वो नंबर खुद ही हो जाता है, यानी रूट थ्री को रूट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री ही आएगा। इसी तरह से रूट सेवन का स्क्वायर सेवन होगा, प्लस यहाँ पे टू तो एक होल नंबर है तो टू तो एज इट इज रहेगा। ये दोनों नंबर्स रूट के हैं तो ये प्रोडक्ट हो जाएंगे सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन और उसके ऊपर रूट लग जाएगा, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन और उसके ऊपर ये रूट लग गया। ये तीन टर्म्स दिख रही हैं आपको। इन तीन टर्म्स के अंदर ये जो थ्री है और ये सेवन है, ये लाइक टर्म्स हैं क्योंकि ये बिल्कुल साफ साफ नंबर है, ये ऐड हो जाएंगे। सेवन और थ्री हो गया है टेन और ये प्लस और ये टू रूट ट्वेंटी वन, ये आपस में प्लस नहीं हो सकते क्योंकि ये सिर्फ एक नंबर है और ये जो टर्म है ये रूट ट्वेंटी वन की टर्म है, तो यही इसका आंसर होगा। अब आते हैं इसके फोर्थ पार्ट पे। Fourth part exactly seventh sorry second वाले पार्ट की तरह ही है। इसमें भी आप देख रहे हो ये जो दो बाइनोमियल्स हैं, ये पहला और दूसरा इनका टर्म, पहली पहली टर्म सेम है, दूसरी दूसरी टर्म इनकी सेम है और एक में साइन बीच में प्लस का है और एक में माइनस का है। अब ये आगे पीछे होने से कोई फर्क नहीं पड़ता, यानी पहले बाइनोमियल में प्लस हो दूसरे में माइनस हो, या पहले में माइनस हो दूसरे में प्लस हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ये दोनों प्रोडक्ट में है। तो फॉर्मूला यही लगता है इसके अंदर भी। तो a प्लस बी और a माइनस बी की फॉर्म का ये एक्सप्रेशन है और इसका फॉर्मूला होता है a का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर। A है यहाँ पे रूट इलेवन, तो रूट इलेवन का स्क्वायर कर देंगे और बीच में माइनस, और b है यहाँ पे रूट सेवन, रूट सेवन का स्क्वायर कर देंगे। रूट इलेवन का स्क्वायर इलेवन होगा, रूट सेवन का स्क्वायर सेवन होगा। ये दोनों लाइक टर्म्स हैं, दोनों होल नंबर्स हैं। इलेवन में से सेवन माइनस हो रहा है, सिंपल सिंपल सा फोर आंसर आ गया, ये इसका आंसर हुआ। तो लास्ट पार्ट था, क्वेश्चन खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय।